इस टूर्नामेंट के पाकिस्तान में हो, बाकी मैचेस वो चाहते थे न्यूट्रल वेन्यू में। उस चीज़ के लिए एग्रीमेंट हो गई थी। हालांकि पाकिस्तान पहले ये कह रहा था कि सारा एशिया कप पाकिस्तान में हो, फिर उन्होंने कहा चलिए ठीक है हाइब्रिड कर देते हैं, कुछ मैचेस पाकिस्तान में कराए जाएं और कुछ मैचेस जो है वो चाहते थे कि दुबई में हो। दुबई तो नहीं, लेकिन श्रीलंका को वेन्यू दूसरा अनाउंस किया गया। और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं ये एक अच्छी सेटलमेंट है, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की भी इसमें इज्जत रह जाती है, क्योंकि वो हाइब्रिड मॉडल के लिए लड़ रहे थे। उन्होंने कहा था कि हाइब्रिड मॉडल में कुछ मैचेस जब पाकिस्तान में हो जाएंगे तो फिर ये एक मैसेज भी जाता है कि पाकिस्तान में क्रिकेट हो सकती है। और चूंकि इंडिया पाकिस्तान नहीं जा सकता था तो उसमें इंडिया का कोई मैच पाकिस्तान में नहीं होगा। तो जो अभी अभी ईमेल आया है मैं उसका आपको बता दूं कि उसमें क्या आया है, क्योंकि थोड़ी देर पहले एशियन क्रिकेट काउंसिल ने ही ये ईमेल किया है। उन्होंने कहा कि जी we are delighted to announce that the Asia Cup will be held from thirty first August till seventeenth of September, यानी कि अट्ठारह दिन का ये टूर्नामेंट होगा। And we'll see all the elite teams, यानी कि इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल। तेरह मैचेस कुल हैं including the final. The tournament, अब ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, the tournament will be hosted in a hybrid model with four matches being held in Pakistan and the remaining nine matches being played in Sri Lanka. तो जैसे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चाहता था, चार मैचेस जो हैं वो इस टूर्नामेंट का आगाज़ पाकिस्तान से होगा, उसमें पाकिस्तान का अपना मैच भी है और बाकी टीमों के मैच, इंडिया का मैच नहीं है पाकिस्तान में। तो उसके बाद एज it is वो कारवां उठेगा और श्रीलंका आ जाएगा, जहां पे फाइनल को मिला के नौ और मैच खेले जाएंगे। उसमें ये लिखा है कि जी दो ग्रुप्स होंगे जो हमेशा होता है, with two teams from each group qualifying for the super four stage, यानी कि हर ग्रुप से दो दो टीमें सुपर फोर में जाएंगी। The top two teams from the super stage, super four stage will then face off in the final. बिल्कुल जो पिछला एशिया कप दुबई में हुआ था उसी तरह से है। एंड uh, ये मुझे लगता है कि इम्कानात बढ़ जाते हैं इंडिया वर्सेस पाकिस्तान। पिछली बार हमने तीन मैचेस एक्सपेक्ट किए थे, तीन मैचेस होप किए थे, लेकिन दो ही हो पाए थे। क्यों? क्योंकि लीग मैच जब इंडिया ने पाकिस्तान को हरा दिया और सुपर फोर में आके पाकिस्तान ने इंडिया को हरा दिया था, पाकिस्तान फाइनल में पहुंच गया था, इंडिया फाइनल में नहीं पहुंचा था। वो श्रीलंका जीत गया था और भारत नहीं पहुंचा था फाइनल में। तो इस बार अगर चूंकि ये पचास ओवर का एशिया कप है, वर्ल्ड कप से ठीक पहले है, तो मुझे लगता है कि इंडिया पाकिस्तान दोनों टीमों के लिए ये एक टसल भी होगा, ये एक तैयारी का मौका भी होगा। क्योंकि पहले जब इंडिया पाकिस्तान के ज़्यादा मैचेस होते थे तो एक एक मैच को लेकर बहुत ज़्यादा कट थ्रोट कंपटीशन नहीं होता था, वो दबाव प्लेयरों पे नहीं होता था। तो अब अगर आप ये उम्मीद करें कि वर्ल्ड कप से ठीक पहले तीन मैच इंडिया पाकिस्तान के हों, इंक्लूडिंग the finals, अगर दोनों टीमें पहुंचती हैं तो ये प्रेशर थोड़ा कम भी करता है। तो ये इस वक्त की बड़ी खबर है कि जो पाकिस्तान ने चाहा था उस हिसाब से एशियन क्रिकेट काउंसिल।